Hello and welcome to our YouTube channel, Kidney Failure Treatment, presented by Karma Ayurveda, जहां हम आपको kidney से जुड़ी जरूरी जानकारियां देते हैं।
नमस्कार, कर्मा आयुर्वेदा के YouTube channel पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं निखिल शर्मा। आप कर्मा आयुर्वेदा के YouTube channel पर kidney से संबंधित हर प्रकार की जानकारी आसानी से ले सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि क्या nose bleeding होना kidney डिजीज का लक्षण है। Nose bleeding होना कई दूसरी बीमारियों का लक्षण हो सकता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो यह kidney डिजीज का भी लक्षण हो सकता है। हाई ब्लड प्रेशर को kidney डिजीज और किडनी फेलियर का मेन रीजन माना जाता है, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर kidney में ब्लड वेसल्स और फिल्टर को नुकसान पहुंचाता है, जिससे बॉडी के वेस्ट मटेरियल्स को निकालना मुश्किल हो जाता है। साथ ही बात करें दूसरी kidney डिजीज की तो nose bleed acute kidney failure का मेन लक्षण है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, kidney हमारी बॉडी से वेस्ट मटेरियल्स को फिल्टर करके यूरिन के जरिए बॉडी से बाहर निकालने का काम करती है। लेकिन जब किसी की दोनों किडनीज अचानक से ही कुछ समय के लिए काम करना बंद कर दें, तब ऐसी सिचुएशन को एक्यूट रीनल फेलियर कहते हैं। अब हम आपको कुछ घरेलू तरीके बताएंगे जिनसे आप nose bleeding को रोक सकते हैं। फर्स्ट है प्याज का रस। जी हाँ, इससे आप आसानी से नाक से बहने वाले खून से निजात पा सकते हैं। इसके लिए प्याज के रस की एक दो बूंदें नाक में डाल लें या फिर प्याज सूंघ कर भी आप नाक के खून का आना बंद कर सकते हैं। सेकंड है सरसों का तेल। सरसों का तेल हमारी सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद है। यह स्किन, बालों को हेल्दी रखने के अलावा आपके नाक से आ रहे खून को भी बंद कर सकता है। अगर आपकी नाक से लगातार खून बह रहा है और वह रुक नहीं रहा तो कुछ बूंदें गुनगुने सरसों के तेल की नाक में डालें और लेटे रहें। कुछ ही देर में आपको आराम मिल जाएगा। लास्ट है नक्सीर को बंद करने का सबसे अच्छा तरीका, नाक को बंद करना। नाक को बंद करने से खून निकलने वाली जगह नेसल सेप्टम पर प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से खून बहना एकदम बंद हो जाता है। अब हम आपको बताएंगे खून बहना रोकने के लिए आप नाक को कैसे बंद करें। सबसे पहले सीधा बैठकर अपने सिर को थोड़ा आगे की तरफ झुकाए रखें। अब अपने अंगूठे और तर्जनी उंगली का इस्तेमाल करें, फिर उनसे अपनी नथुनों को दबाएं। इस प्रक्रिया को पाँच से दस मिनट तक करें और सांस अपने मुंह से लें। अब धीरे धीरे उस प्रेशर को छोड़ें और फिर पाँच मिनट के लिए आराम से बैठ जाएं। जब तक खून बहना खत्म नहीं हो जाता तब तक इस प्रक्रिया को दोहराते रहें। इस बात का भी खास ध्यान रखें, कभी भी सीधा ना लेटें, थोड़ा सा अपने सिर को पीछे की तरफ ले जाएं और अगर नाक से खून आना बंद नहीं हुआ तो स्नीजिंग बिल्कुल भी ना करें। आज की वीडियो में हमने आपको बताया है nose bleeding होना भी kidney डिजीज़ का लक्षण हो सकता है। अगर आप या आपके परिवार का कोई सदस्य है kidney से संबंधित किसी भी रोग से पीड़ित है तो आप कर्मा आयुर्वेदा kidney केंद्र में संपर्क कर सकते हैं। कर्मा आयुर्वेदा kidney केंद्र में संपर्क करने के लिए आप हमारे नंबर, ईमेल और केंद्र का पता डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। साथ ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, ये जानकारी उपयोगी लगी तो इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जल्द ही सब्सक्राइब कर लें।
क्रेटिनाइन कम हुआ है, दस से लेके दो की रेंज में आया, मात्र एक महीने में आया। जी हाँ, सही सुना, क्रेटिनाइन दस से लेके दो मात्र एक महीने में आया है। शाहिदा खान का क्या नाम है आपका, कहाँ के रहने वाले हैं?
जी। शाहिदा खान, झांसी।
बिना कुछ बोले सबसे पहले रिपोर्ट दिखाइए सबको, ताकि सबको पता चले कि किस प्रकार इस क्रेटिनाइन को कम आया है। यहाँ की तरफ
कौन सा वाला है?
पहले वाली दिखाएं, क्रेटिनाइन जो है इसके अंदर कितना है आपका,
ये है, ये नौ था, दो हुआ है।
पहले सीधा करके दिखाओ। क्रेटिनाइन आप देख सकते हैं इसके अंदर नौ की रेंज में है। ये कहां से टेस्ट कराया है आपने?
जी।
जांच कहां से कराई है?
झांसी झांसी रेलवे।
झांसी।
झांसी, निवासी झांसी के हैं आप।
हाँ जी।
जी।
झांसी उत्तर प्रदेश से इन्होंने टेस्ट कराया है। सीधा करो, ऊपर करो इसको, आगे करो। हाँ, अभी आप पकड़ लीजिए।
हम्म।
और ये इसके अंदर नौ क्रेटिनाइन है इनका, नाइन क्रेटिनाइन था जब आए थे, और अब आप देख सकते हैं इनका क्रेटिनाइन जो है वो रिड्यूस होके कितना हो गया,
दो।
अब अब दो हो चुका है ना, दो की रेंज में आया।
जी।
मात्र एक महीने में क्रेटिनाइन नौ से लेकर दो की रेंज में आया है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से कर्मा आयुर्वेदा की दवाई से क्रेटिनाइन मात्र एक महीने के अंदर नौ से दो हुआ है। रिपोर्ट्स के आधार पर, रिपोर्ट्स के अनुसार आप देख सकते हैं डायलिसिस की जरूरत नहीं पड़ी, डायलिसिस बंद हो गया, डायलिसिस की आवश्यकता नहीं पड़ी।
हमारा तीन दफ़े हो चुका है डायलिसिस, इसके बाद में बंद हो चुका। यहाँ यहाँ की दवा खाने से काफ़ी आराम मिला हमें।
जब आए थे शाहिदा, क्या क्या परेशानी हो रही थी उस समय आपको?
हमें काफ़ी परेशान थे, चल नहीं पा रहे थे, सांस नहीं ले सकते थे हम, और मतलब काफ़ी हमें परेशानी थी हर चीज़ में, लेकिन अब हम चल भी रहे हैं खुद से, और सांस भी मतलब थोड़ी हमारी सही चल रही है।
हम्म हम्म तो जब आए, हाँ,
और जब हम इधर आए थे तो हम पैर भी नहीं बढ़ा पा रहे थे।
पैर भी नहीं बढ़ा पाए।
जी, व्हील चेयर पे आए थे।
अच्छा, व्हील चेयर पे आए थे उस समय आप।
जी। जी। और फिर इसके बाद में आपकी दवा से हमें आराम मिला, काफ़ी आराम मिला, और आज उसका रिजल्ट ये है कि हम सामने हैं।
हम्म आप खुद चलकर आए हैं और आप बात कर पा रहे हैं, स्थिति में है कि आप अपनी बात रख पा रहे हैं आप मंच पर।
जी। खुद बात कर, हाँ। जी। और हमारा तो यही है कि अल्लाह ताला बस सब बेहतर से बेहतर हमें रिजल्ट मिला, सबको मिले जो भी है।
तो क्या बताया था झांसी में जब ये क्रेटिनाइन नौ तक चला गया था, उस समय झांसी में आपको डॉक्टर ने क्या एडवाइस किया था, क्या बताया?
उन्होंने ये कहा था कि डायलिसिस करवाना है आपको हर हफ्ते, हफ्ते में एक दफ़ा होगा, लेकिन फिर हमने कहा कि नहीं, हम नहीं करवा पाएंगे।
हम्म हम्म
तीन पाँच दिन में तीन दफ़ा कर दिया उन्होंने, वो हमें कमज़ोरी बहुत आ गई।
हम्म हम्म
फिर इसके बाद से बस फिर अब हम आपके यहाँ दवा लेने आए, काफ़ी आराम मिला।
तो आप भी देख रहे होंगे, आप इनके शौहर हैं,
जी।
हाँ जी।
किस प्रकार इनको इम्प्रूवमेंट आई है आप भी देख रहे होंगे।
हाँ, बहुत अच्छा आपका इलाज से आराम मिला है इनको, बहुत अच्छा रिजल्ट आया है, बहुत अच्छा रिजल्ट आया सर आपका, और
अच्छा रिजल्ट आया, लेकिन कमजोरी बहुत है बस। हाँ, बहुत अच्छा रिजल्ट आया। पहले मतलब पहले तीन महीने में एक दफ़ा एक कम हुआ था, लेकिन अब इस दफ़ा तो बहुत ही अजूबा हो गया एक तरह से, बहुत ज़्यादा।
ईश्वर की कृपा से और आपकी।
नौ से लेकर दो आया है। आप झांसी में रिपोर्ट दिखाओगे, डॉक्टर अपनी कुर्सी से खड़े होकर कहेंगे क्या हो गया, कैसे हो गया।
हाँ जी,
हाँ हाँ, सो कह रहे थे वो लोग भी, कह रहे थे कि ये क्या अचानक इतना नहीं होता है, कैसे हो गया।
कह कह रहे थे सर, इतना एक महीने की दवा में
कह रहे थे अच्छी दवा मतलब कवर कर रही है।
आप ये रिपोर्ट कहीं पे दिखा लीजिए शाहिदा खान, डॉक्टर के लिए ये एक चमत्कार से, एक अजूबे से कम नहीं है, दुनिया का आठवें अजूबे से कम नहीं है ये रिपोर्ट, जिसके अंदर क्रेटिनाइन जो है वो नौ से दो हुआ है मात्र एक महीने में।
जी। जी।
आठवां अजूबा है दुनिया का, एक महीने में नौ से दो क्रेटिनाइन। डायलिसिस एडवाइस कर देते हैं जब पूरे विश्व में kidney मरीजों को, पूरे विश्व के kidney मरीजों को जब ट्रांसप्लांट एडवाइस किया जाता है, वहां ही शाहिदा खान झांसी से कर्मा आयुर्वेदा में आई और उनका ना डायलिसिस हुआ ना ट्रांसप्लांट हुआ, बल्कि उनका क्रेटिनाइन नौ से लेकर दो आ गया एक महीने में।
जी।
क्या संदेश देना चाहोगे शाहिदा kidney के मरीजों को? बड़ी गंभीर समस्या है, आप तो जूझ चुके हो इससे, भुक्तभोगी हो आप तो।
जी जी, बस हम तो यही देना चाहेंगे कि भाई जो भी अगर डायलिसिस पे है तो वो मतलब मेहरबानी करके इधर आए और आपसे दवा ले, आपसे इलाज करवाए और दवा लेके सेहतमंद कामयाब होके यहाँ से जाए।
इलाज इलाज कराए, ऐसे दवा ले तो हम लोगों को बहुत आराम मिला।
यही हमारा तो यही है कि बस जो भी आए वो इधर आए सीधा, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है उसे।
बहुत अच्छे रिजल्ट्स नजर आए हैं शाहिदा खान को, और फिजिकली भी बहुत बेटर हैं, और साथ साथ रिपोर्ट्स में भी डायलिसिस बंद हो गया इनका, ट्रांसप्लांट की जरूरत शाहिदा खान को नहीं पड़ी है।
हम्म।
बगैर डायलिसिस बगैर ट्रांसप्लांट के रिपोर्ट आ गई, ऐसी भी ट्रांसप्लांट से भी अच्छी रिपोर्ट आ गई इनकी। ट्रांसप्लांट की रिपोर्ट तो फिर टेम्पररी होती है, लेकिन ये बगैर ट्रांसप्लांट के ये रिपोर्ट दिखा रही है कि नौ से लेके दो हो गया क्रेटिनाइन इनका। तो बहुत गंभीर समस्या, बहुत गंभीर स्थिति से आप बाहर आए हैं।
बहुत सा, सांस रुक गई थी हमारी, तो ऑक्सीजन में थे तीन दिन के लिए,
हाँ, बहुत गंभीर स्थिति
हम्म
छत्तीस घंटे के लिए चढ़ा था जी,
अच्छा।
ऑक्सीजन पे। हाँ।
ऑक्सीजन पे थे, लेकिन सब आपकी दवा से आज रिजल्ट ये है कि आज हम अच्छे खासे बैठे हैं और आगे भी यही है कि जो भी मेहरबान जो भी आए वो अल्लाह ताला सब अच्छे से होके जाए सब लोग।
हम्म हम्म बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। रिपोर्ट्स आपने झांसी से ही कराई हैं सारी?
जी।
झांसी से, रेलवे हॉस्पिटल झांसी।
हम्म, तो रेलवे में काम करते हैं आप?
रिटायर हो चुके सर हम।
अच्छा
हाँ, रेलवे में गार्ड थे हम।
अच्छा, चलिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स नज़र आए हैं शाहिदा को,
जी।
जी।
और शाहिदा जो है पहले से बहुत अच्छा स्थिति में है।
हाँ, हम चल के आए हैं, बस हमें ये खुशी है कि हम इधर चल के आए हैं।
पहले
हम चल नहीं पा रहे थे, एक पैर भी नहीं रख पा रहे थे, व्हील चेयर से ही है आए थे पहले, और अंदर भी आपके पास गए थे तो उसी से गए थे, नहीं चल पा रहे थे, लेकिन अब खुद से चल के आए हैं।
व्हील चेयर से आई थी पहले।
चलिए, बहुत अच्छे रिजल्ट्स नज़र आए हैं।
जी।
जितने भी लोग उनको देख रहे हैं ना इस वीडियो को, ये आपके ऊपर है कि आप इस वीडियो को किस कितने जनों तक पहुंचा पाते हैं, क्योंकि कितने लोगों को फायदा हो पाता है। ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें ताकि सभी लोगों को पता चले कि गंभीर समस्या, kidney की समस्या का इलाज जो है वो संभव है। अपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे जरूर इसको शेयर करें और बताएं कि किस प्रकार इस गंभीर बीमारी का इलाज जो है वो संभव है। फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे आप शेयर कर सकते हैं, बता भी सकते हैं आप। Stop kidney dialysis.